अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा व्लॉग है Meer hasan ki masnavi पे। तो आज हम व्लॉग स्टार्ट करते हैं और Meer hasan ki masnavi पढ़ते हैं और इसके बारे में जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, सॉरी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी, तो आप लोग देख लीजिएगा। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ये अक्सर पेपर में आ जाता होता है। तो आज हम Meer hasan ki masnavi पढ़ते हैं, चलें स्टार्ट करते हैं। Meer hasan ki masnavi सहरुल बयान में तहज़ीब व माशरत के नमूने बिखरे पड़े हैं, वजाहत कीजिए। तहज़ीबी माशरत की अक्कासी, Meer hasan इसमें माशरत की अक्कासी करते हैं लखनऊ के माशरे की। वो लखनऊ का माशरा इसमें बताते हैं कि अपनी इस मसनवी में लखनऊ के माशरे की पूरी अक्कासी करके बयान करके रख देते हैं कि लखनऊ का माशरा ऐसा माशरा था, ठीक है। वो बताते हैं तहज़ीब व माशरत की अक्कासी करते वक्त मसनवी सहरुल बयान के शायराना महासन अपनी जगह, Meer hasan ने अपनी शायरी से दिल्ली की तहज़ीब की बजाय लखनऊ का माशरा ज़िंदा जावेद कर दिया है। यानी कि Meer hasan ने अपनी शायरी से लखनऊ के माशरे को ज़िंदा कर दिया। Meer hasan ने नवाबा अवध की तस्वीर खींचकर रख दी है। नवाब असदुद्दौला के ज़माने में लखनऊ की आराया मारफल अल हाल खुशहाल थी। हर हफ्ते कोई ना कोई तकरीब होती थी। इसके अलावा मेले ठेले, डेरा और तवाइफ़ शौक़ और चुलबुली तवाइफ़ चुस्त बदन नाचने वाली मौसीकी और राग की महफ़िलें, खूबसूरत बागात लगाने के शौकीन, शहज़ादियाँ शहज़ादे नाज़ो नग़म से बले बले पले हुए पैदा होते ही जिनके मुंह में सोने का चमचा था। यानी कि ऐसे शहज़ादियाँ और शहज़ादे थे यानी कि जिनके मुंह में सोने के चमचे थे पैदा होते ही। शाही जुलूस, हमाम, नौकर चाकर, शादी ब्याह के नगमे, रस्में, चाको चौबेल चोचले चोचले वगैरह, ख्वासों और महरियों के खूबसूरत नाम, ऐशो इशरत की ज़िंदगी, इल्म अदब का शौक़। Meer hasan ने किस्सा ईरान और तुरान का नज़म किया, लेकिन तहज़ीब व माशरा लखनऊ की पेश की। Meer hasan ने लखनऊ का माशरा खोल कर रख दिया अपनी मसनवी में, यानी कि खोल कर बयान कर दिया। मुंदरजा ज़ैल सतूर में लखनऊ तहज़ीब और सकाफ़त के अनासर तलाश करने की कोशिश की जाएगी। लखनऊ शहर की अक्कासी, तज़किरा निगारों के हवाले से कदीम लखनऊ की जो तस्वीर मिलती है वो Meer hasan के अशार से झलकती है। ये जो Meer hasan के अशार हैं इनसे लखनऊ के माशरे की अक्कासी हमें नज़र आती है। Meer hasan ने जो तस्वीर खींच के हमारे सामने पेश की है, ये शेर आप लोग अपने सामने रख सकते हैं, आपको जो इजी लगे आप वो पेपर में लिख सकते हैं। लखनऊ की ख्वासें और महरियाँ, नवाब अवध ने ख्वासों और महरियों के खूबसूरत नाम रखे हुए थे। इनका असल नाम कुछ और थे, लेकिन शायराना अहल लखनऊ के खारजियत और तसना के गमाज थे। Meer hasan ख्वासों और महरियों का तज़किरा करते हैं।
इन अशार के ज़रिए। चंबेली राय, बेल रंगीली, शाम रूप, चतलगन काम रूप, केतकी गुलाब, नूरतन महताब, सोनी हसन हस मुख, दिल लगन तन सुख जैसे खूबसूरत नाम इनमें महज मायनी एक जैसे माशरे के लिए हैं, जहाँ हुस्न से महज दिल बहलाने का काम लिया जाता है या बदनी अज़ाइशें हासिल की जाती हैं। ये लखनऊ से ही मखूस था। आगे चलकर Meer hasan ने खुल कर लखनऊ के ख्वासों की तर्जमानी कर दी है। यह शेर Meer hasan ने बयान किया। डेरादार तवाइफ़े। लखनऊ का माशरा डेरादार तवाइफ़ों के वजूद की वजह से बेहद मशहूर है। Meer hasan जब तवाइफ़ों का तज़किरा करते हैं तो इनमें कलम तो इनके कलम में बला की जवानी पैदा हो जाती है। Meer hasan एक तवाइफ़ ऐशबानी की तस्वीर पेश करते हैं। Meer hasan ने तवाइफ़ों के बारे में बहुत खोल कर लिखा अपनी मसनवी में। रक्सा की तस्वीर इतनी शोख जाज़ब जाज़ब नज़र है कि नज़रें जम जाकर रह जाती हैं। Meer hasan ने इनकी अदाओं की जज़ियात नगारी की है। नथने का भड़कना, छाती पर हाथ रखकर घुटना और बढ़ना, उंगलियाँ, ये लफ्ज़ अंग अंगियाँ या पढ़ लीजिएगा जो भी है, लेकिन मैं तो यही है यही है शायद, का छुपा लेना, दांतों की हंसी, आंखों का काजल, गर्दन के धोड़े धोड़े चमकते रुखसार, सबसे बढ़कर इनके जिनसी खतूत की अक्कासी में कमाल मुशाहिदे से काम लिया है। इनके इंशाल का इंशाद ने फ़िक्रा फ़िक्रा कहा कि Meer hasan masnavi नहीं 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 कहते बल्कि सांडे का तेल बेचते हैं। Meer hasan की मसनवी ऐसी है। शाही जुलूस। Meer hasan ने मसनवी में जो शाही जुलूस की तैयारी का मौका पेश किया वो भी लखनऊ की तहज़ीब व सकाफ़त की गमाज़ी करता है। जुलूस में अमारियाँ, पालकियाँ, नालकियाँ हैं। कमार और चौबदार भड़कीले कपड़े पहने हुए और बाअदब चल रहे हैं। शहनाइयों की आवाज़ आ रही है। नकारची घोड़ों पर सवार हैं और वो कदम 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 ब कदम आगे बढ़ रहे हैं। हाथियों की कतारें झूमती जमाती नज़र आ रही हैं। नकीब और चौ और चौबदार आगे चल रहे हैं। रास्तों पर दौर दौर दौरैया खड़े अवाम तमाशा देखने आए हुए हैं। ये मनाज़िर भी हिंदुस्तानी तहज़ीब का नमूना है। शादी की रसूमात। Meer hasan ने शादी शादी और शादी की रसूमात भी लखनवी माशरे में अख़ज़ की हैं। Meer hasan ने शादी को भी अपने लखनवी अंदाज़ में अपनी मसनवी में बयान किया है। सवारियाँ, आलात मौसीकी, शान और शौकत से ये साफ ज़ाहिर होता है कि वो किस लखनवी शहज़ादे की शहज़ादी का मंज़र शादी का मंज़र बयान कर रहे हैं। शहनाई की धुन बज रही है, तबल, नौबत, टकोरे और बाजे बज रहे हैं। शहनाई की धुन बज रही है, तबल, नौबत, टकोरे और बाजे बज रहे हैं। शहनाइयाँ गरज रही हैं, करना और नफीरी बज रहे हैं। सवारियों में हाथी, घोड़े, पालकियाँ, तांगे मौजूद हैं। फ़ानूस चिरागों के तरबुलिये अबरक टेस्टा रंगे में टोल टूने सोलने, फलों की छड़ियों से मारना, गालियाँ गाना, मुसहफ़ आरसी में एक तहज़ीब का आईना नज़र आता है जो ईरान और तुरान की बजाय ख़ालिस हिंदुस्तानी तहज़ीब है जो लखनऊ में परवान चढ़ी।
यानी कि कहने का मकसद सिर्फ ये है कि Meer hasan ने अपनी इस मसनवी में लखनऊ का माशरा खोल कर बयान कर दिया, लेकिन ये क्वेश्चन शार्ट है तो जब आप पेपर अटैम्प्ट करेंगे तो इसको लेंथी करके अपनी वर्डिंग में लिखिएगा, क्योंकि ये बीस नंबर का क्वेश्चन होता है। तो इसे हम मैक्सिमम यूनिवर्सिटी जो शीट होती हैं वो हम मैक्सिमम हम लोगों ने छः से सात भरनी होती हैं। तो इस तरह क्वेश्चन को अपनी वर्डिंग में लिखिएगा, यानी कि क्वेश्चन लेंथी हो जाए तो आप लोग बआसानी से अटैम्प्ट कर सकेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। मेरे अगर वीडियो को पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को आगे प्रमोट करें। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट एक नए व्लॉग के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।